हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल रोजगार विदंकुर शर्मा में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी को पता होगा आज हमारा नया बजट अनाउंस हो चुका है जो कि हमारा 2023-2024 सेशन के लिए है और इसमें अनाउंसमेंट्स होई हैं वैसे तो बाकी मैं उसके लिए separate एक वीडियो बना दूँगा लेकिन अभी की जो मेरी वीडियो है ये focus करेगी income tax labs में क्योंकि बहुत सारे लोग जो की अभी salary हैं तो उन लोगों को अभी बहुत सारी problems आती है income tax में तो वो लोग यहां से देख स कोई भी यहां पर अभी tax लगने वाला नहीं है पहले इसमें था हमारा 0 to 2.5 lakh था लेकिन अभी इसको 0 to 3 lakh कर दिया गया है तो इसमें अभी 0% tax आपको देना पड़ेगा सेकेंड नमबर पर हमारा जो है वो है 3 lakh to 6 lakh तो जो लोग हमारे थोड़े से अच्छी income range में आते हैं जो कि हमारे 3 lakh से 6 lakh की range में है तो उनके उपर हमारा भी 5% का tax लगेगा थर्ड नमबर पर हमारा जो भी है वो है 6 lakh से 9 lakh में मतलब 6 lakh to 9 lakh रुपीज अगर कोई आरन कर रहा है yearly एन्वली बोल सकते हैं तो उनके उपर हमारा tax लगेगा 10% नमबर 4 है हमारा 9 lakh to 12 lakh मेंस 9 lakh से लेके 12 lakh तक का जो पैसा कमा रहा है भी ठीक है उनके पास जो tax lab होगा हमारा वो 15% पर जाएगा 15% आपको अपनी income का government को देना पड़ेगा नमबर 5 पर रुपीज 12 lakh to रुपीज 15 lakh मेंस अगर कोई 12 lakh से लेके 15 lakh कमा रहा है तो उसको यहाँ पर 20% tax देना पड़ेगा ठीक है नमबर 6 पर आएगा आपका एबव रुपीज 15 lakh मेंस अगर आप 15 lakh से भी ज़्यादा कमा रहे हो तो उस case में आपको 30% tax government को देना तो दोस्तो इसमें हमारा भी कुछ कुछ चीज़े improve की गई हैं तो वो improvements मैंने आपको बता दिया है तो basically बोल सकते हैं कि 15 lakh से ओपर जो भी लोग हैं वो लोग तो royal category में आते हैं मतलब उनकी tax range जो है वो सबसे highest है और इंडिया में सबसे highest tax जो है हमारा 30% ही है जो कि मैं सिर् ज्यादा तर जो IT में involved हैं IT sector में तो उन लोगों के लिए बहुत ज्यादे useful है तो इसको spread कर दीजेगा अपने दोस्तों लोगों को और जिन लोगों को भी इसकी tax life की जरुवत है बाकि हमारे चैनल को subscribe कर लिजे ऐसी वीडियो आपको time to time मिलती रहेंगी बाकि मिलते है नेक यह थो वाच्छिन